अगर किसान भाइयों आप अपने पशुओं का ऐसा शानदार अडर बनाना चाहते हैं, इससे भी बड़ा अडर पाना चाहते हैं, ज़्यादा दूध पाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा फार्मूला बताऊंगा जिससे कि आपके पशुओं का अडर भी बढ़ेगा और दूध भी ज़्यादा मिलेगा, पूरी जानकारी मिलेगी। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। जो दोस्त पहली बार आए हैं वो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करें और जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें। किसान भाइयों आप मेरे हाथ में देख सकते हैं ये प्रोडक्ट है udr up powder. तो इस प्रोडक्ट को आप कैसे अपने घर पे तैयार कर सकते हैं वो फॉर्मूला ही मैं आपको बताऊंगा, कैसे काम करता है, कैसे आपके पशुओं को देना है। दोस्तों ये हमारा प्रोडक्ट है और इस प्रोडक्ट को आपको ऐसे निकाल लेना है। और ये है, यहाँ पर मैंने अपनी फीड ली है जिसके अंदर हमने सभी चीज़ों को मिक्स कर रखा है। इसके अंदर आपको फीड में 50 ग्राम आपको इसको मिला कर देना है। तकरीबन एक मुट्ठी के अंदर पा-, 50 ग्राम के करीब होता है। तो आपको इस तरीके से अपनी फीड के अंदर इसको मिक्स कर लेना है। 50-50 ग्राम करके आपको सुबह शाम आपके पशु को देना है। ये आपको पशु, उस पशु को देना है जिस जो पशु का एक महीना ब्याने में बचा हुआ है। इस गाय के 35 से 40 दिन बचे हुए हैं ब्याने में बच्चा देने में। तो हम इस गाय को आज स्टार्ट कर रहे हैं, सोचा आपके साथ शेयर करूं। तो इस तरीके से हम अपने पशुओं के आगे रख देते हैं और पशु बड़े चाव से इसको खा लेता है, किसी तरीके की कोई कंप्लेन नहीं है। आपको अगर आप इस प्रोडक्ट को अपने घर पे तैयार करना चाहते हैं तो वो आप कैसे तैयार कर सकते हैं, इसके लिए आपको कुछ जड़ी बूटियों की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए आपको अच्छी क्वालिटी का अश्वगंधा, सितावर, मुलट्ठी, सौंफ और आंवला को बराबर मात्रा में लेना है। इनको आपको ग्राइंड करके का पाउडर तैयार हो जाएगा। इन जड़ी बूटियों के फायदे क्या हैं वो आप सबसे पहले जान लें। जो हमारी मुलट्ठी होती है, जो हमारे पशु की मिल्क वेन होती है, जो कि यहाँ से नीचे से होके जाती है, दूध तक जाती है, तो उसको खोलता है, जिससे कि अगर वो खुलेगा तो पशु को दूध भी बढ़ेगा, अडर का साइज भी बढ़ेगा। आंवले के अंदर विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी होने की वजह से थनों में किसी प्रकार की कोई इन्फेक्शन नहीं होती है। अगर आपके पशु के थनों में कोई इन्फेक्शन नहीं होगी तो अडर की ग्रोथ होगी और आपको ऑल ओवर एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों इसमें हमें इस्तेमाल करनी होती है पीली सतावर। पीली सतावर जैसा कि हम जानते हैं कि बहुत गुणकारी होती है। आमतौर पे हमारे पशुपालकों को सफेद सतावर दे दी जाती है, एक तो वो सस्ती होती है, उसमें क्वालिटी कम होती है, तो आपको कोशिश करनी है कि आपको पीली सतावर ही मिले। और अब बात करते हैं अश्वगंधा की। अश्वगंधा दूध की मात्रा बढ़ाता है, पशु में ग्रोथ लेके आता है, पशुओं की इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। और इसके बाद हम बात करना चाहेंगे सौंफ की। सौंफ का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि सौंफ की जो तासीर होती है वो ठंडी होती है, ठंडी होने की वजह से जब पशु आपका ब्याता है गर्मी महसूस नहीं होती है और जिसके कारण आपको ऑल ओवर एक अच्छा रिजल्ट मिलता है।
ये सभी जड़ी बूटियां आपको अच्छी क्वालिटी की लेनी है। अगर आपके लोकल में ये अच्छी क्वालिटी की नहीं मिलती हैं तो आप ये प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो इस नंबर पे कॉल कीजिए, इस नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए, आपको पूरी जानकारी मिलेगी और यहीं से आप इसको खरीद सकते हैं। इसको खरीदने का एक माध्यम और है, FarmBaba वेबसाइट से भी आप इसको खरीद सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
उम्मीद है किसान भाइयों आपको एक शानदार जानकारी देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो को हर किसान के साथ, हर पशुपालक ग्रुप में, पारिवारिक ग्रुप में जरूर शेयर करें ताकि किसी किसान भाई की मदद की जा सके। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।